हेलो दोस्तों, मैं शोभित कुमार चौधरी फिर से वेलकम करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल accounts haveli पे। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और अकाउंट्स की स्टडीज़ को एंजॉय कर रहे होंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, पुराने हैं तो वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपको पता चल जाए कि नई वीडियो आपके लिए आ चुकी है। साथ में ही आप प्ले स्टोर पर जाकर हमारी application smart classes the learning app download कर सकते हैं। अदर क्वेश्चंस के लिए प्रैक्टिस करने के लिए आप वहां पर जाकर भी पढ़ सकते हैं। यूट्यूब पर हम कवर कर रहे हैं लास्ट टेन इयर्स के क्वेश्चन। इसके अलावा अगर आपको और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड की तरफ आप देख रहे हैं, एट्टी आउट ऑफ एट्टी की तरफ देख रहे हैं, तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अपनी अपने अनुसार, अपनी हेल्प के अनुसार जो भी आपको लगे, जो आपकी नीड है उसके अनुसार आप कोर्स परचेज कर सकते हैं और अपनी स्टडीज़ को आगे बढ़ा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो बिना किसी देरी के। चलिए बेटा, आज हम कवर करने वाले हैं दो क्वेश्चन, super profit से रिलेटेड दो क्वेश्चन हम कवर करेंगे, जिसमें आप super profit से goodwill कैसे निकालेंगे वो आपको मैं सिखाऊंगा। इससे पहले दो क्वेश्चन मैं करा चुका हूं जो लास्ट ईयर पेपर में आए हुए थे। 19 का क्वेश्चन कराया था मैंने, उसके बाद 2014-15 का क्वेश्चन कराया था जो कंपार्टमेंट में आया था, और आज मैं फिर आपके सामने दो क्वेश्चन लेके आया हूँ। एक 2015 ऑल इंडिया कंपार्टमेंट में आया था और एक दिल्ली में 2017 में कंपार्टमेंट में आया था। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कंपार्टमेंट में आया किससे किस में आया, फ़र्क पड़ता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। इवन कंपार्टमेंट का क्वेश्चन थोड़ा सा ज़्यादा टिपिकल मैं मानता हूँ, पेपर को ज़्यादा टिपिकल मैं मानता हूँ रादर देन जो आपके नॉर्मल एग्जाम होते हैं, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि मैं इवेल्युएशन के लिए जब हम लोग इवेल्युएशन करते हैं सभी टीचर्स सीबीएसई का, तो मैं ऐसा फील करता हूँ या ऐसा मान सकते हो, दोबारा दोबारा जाना पड़ता है तो अच्छा नहीं लगता है। लेकिन ओवरऑल ये है कि कंपार्टमेंट का पेपर भी टफ होता है, इसलिए कंपार्टमेंट तो बिल्कुल ना सोचें। आप नॉर्मल नॉर्मल भी हमारी चीज़ों को, हमारी क्लासों को पढ़ते रहेंगे तो 27 तक आप इजीली पहुंच जाएंगे, मैं गारंटी देता हूं। इसके साथ हमें फॉलो करते रहें, 27 नंबर तो पक्के हैं और 80 आउट ऑफ 80 भी आपके आ सकते हैं। यहाँ से क्लास लें, साथ में स्मार्ट क्लासेस लर्निंग आपको डाउनलोड करके वहाँ से हमारी क्लास पढ़ें, रेगुलर हमारे साथ जुड़े रहें। वहाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, टेस्ट सीरीज़, बहुत सारी मेहनत आपके लिए हम करते हैं ताकि ईजिली आप एग्जाम को एज कर पाएँ, विजुलाइज रहें चीज़ें, पेपर में आपको दिक्कत नहीं है। चलो स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। जल्दी से रीड कर लेता हूँ क्वेश्चन की क्या क्वेश्चन है हमारा। ऑन फर्स्ट अप्रैल 2014 को एक फर्म के पास had assets of one lakh excluding stock of twenty thousand कह रही है फर्म के पास एसेट्स है एक लाख की, एक्सक्लूडिंग स्टॉक ऑफ बीस हज़ार। अभी तक इसमें बीस हज़ार का स्टॉक इंक्लूड नहीं है। इसका मतलब सिंपल सा ये हुआ कि स्टॉक को हटाकर एक लाख की एसेट्स है, अगर स्टॉक को इंक्लूड कर देते हैं तो एक लाख बीस हज़ार की एसेट्स हो जाएगी। कह रहा है पार्टनर कैपिटल अकाउंट जो शो करता है वो बैलेंस एक शो करता है जो साठ हज़ार सिक्सटी थाउजेंड का है, ठीक है। आगे कह रहा है the current liability were ten thousand and the balance constituted the reserve Current liability ten thousand and the balance reconstitute reconstituted the reserve ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। If the normal rate of return is eight percent ठीक है the goodwill of the firm is valued valued at sixty thousand at four year of purchase of super profit find average profit of the firm. थोड़ा सा क्वेश्चन हटके है, बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन है, थोड़ा सा हटके क्वेश्चन है, कंपार्टमेंट का क्वेश्चन है, जलवा तो बिखरेगा ही ये क्वेश्चन। बेटा क्वेश्चन ने थोड़ी सी डिमांड अलग करी है, क्वेश्चन घुमा फिरा के कहता है कि भाई साहब goodwill बता दी तुम्हें साठ हज़ार की, super profit के बेसिस पे goodwill निकाली है चार सालों के, ये भी बता दी तुम्हें। अब तुम जरा हमें एवरेज प्रॉफिट बता दो। इसका मतलब बी केयरफुल, इसका मतलब क्वेश्चन उल्टा हमें फंसा रहा है, कह रहा है goodwill ले लो मेरे से super profit के हिसाब से चार सालों के हिसाब से और मुझे एवरेज प्रॉफिट निकाल कर बता दो क्या आएगा। तो कैसे करेंगे इस तरीके के क्वेश्चन को, जल्दी से स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं आप सभी मज़े ले रहे होंगे, अकाउंटिंग की क्लास में मज़े लूट रहे होंगे। जल्दी से देखें क्या करना है हमें इस क्वेश्चन में। सबसे पहले डिटेल याद रखेंगे, डिटेल क्या दे रखी है हमें क्वेश्चन में, बिना डिटेल के आप कुछ नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले आपको डिटेल याद रखनी पड़ेगी। अगर डिटेल आपके पास है तो आप आसानी से क्वेश्चन कर पाएंगे। तो मैं इतना क्यों बोल रहे हो सर, आप डिटेल आपके पास है नहीं। हाँ बेटा वो इधर उधर हो गई मेरी बुक, मैं उसी को ढूंढ रहा हूँ। तो बच्चा जल्दी से समझने के लिए एक बार हल्का सा मेमोराइज कर लें अपने दिमाग को, अपने दिमाग को लगा लें ठिकाने पर। ठिकाने लगाने के लिए मैं फॉर्मूला लिखने स्टार्ट करता हूँ। super profit हमारा बोलता है, सॉरी मेरे बच्चा, goodwill हमारी बोलती है super profit into number of year purchase. Question को ढंग से पढ़ेंगे तो क्वेश्चन बोल रहा है कि हमारी goodwill साठ हज़ार की है, हमने कहा super profit तो पता नहीं, लेकिन नंबर ऑफ ईयर परचेज ने बोला है चार सालों के आधार पर। तो अगर मैं मैंने सारी इन्फॉर्मेशन को goodwill के जो फॉर्मूला है उसमें पुट कर दिया तो मैंने देखा कि यहाँ से मैं super profit को निकाल सकता हूँ। क्वेश्चन ने goodwill गिवन है, मैंने रख दिया, super profit नहीं गिवन है, ऐसा का ऐसे ही रखा रहने दिया, नंबर ऑफ ईयर परचेज की जगह नंबर ऑफ ईयर परचेज चार साल लग दिया। तो इस तरीके से super profit मेरा निकल सकता है sixty thousand upon four equal to पंद्रह हज़ार। इसका मतलब फर्म जो super profit कमा रही है पंद्रह हज़ार का, सर वो उल्टा चल रहे हैं हम, क्वेश्चन भी तो उल्टा है बेटा, क्वेश्चन भी तो उल्टा आया है तो उल्टा चलना पड़ेगा हमें। तो हमने क्या कर दिया, super profit निकाल लिया, जो निकल के आया मेरे बच्चा कितने का, पंद्रह हज़ार रुपये का। अब निकालने के बाद मेरे बच्चा अब हम बात करते हैं नॉर्मल प्रॉफिट की कि नॉर्मल प्रॉफिट कैसे निकलता है। ये पहली चीज़ हमने यहाँ से निकाल ली। दूसरे में अब हम लिखकर चलते हैं कि हमारा नॉर्मल प्रॉफिट कैसे निकलता है। वो निकलता है साहब capital employed into rate of return upon hundred. तो जल्दी से बताओ क्या क्वेश्चन में कैपिटल एम्प्लॉयड हम निकाल सकते हैं? यस, बिल्कुल निकाल सकते हैं। कैसे? Total assets minus outside liability. अगर क्वेश्चन शांत रहे, केवल लाइबिलिटी ही लिखे तो आप समझ जाना ये आउटसाइड लाइबिलिटी ही है, उनको हम आउटसाइड लाइबिलिटी ही मानते हैं। ध्यान रखना, टोटल एसेट्स में हमें सारी एसेट्स लेनी होती हैं, केवल क्या नहीं लेना, गुडविल अगर कोई पुरानी पहले से दे रखी है उसको कंसीडर नहीं करना, साथ में फिक्टिशियस एसेट्स को कंसीडर नहीं करना और नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट को कंसीडर नहीं करना। इन सबको छोड़ के सबको कंसीडर करना, इन तीनों को छोड़ के। मैंने क्वेश्चन पढ़ना स्टार्ट किया तो क्वेश्चन कह रहा है कि हमारी एसेट्स एक लाख की हैं, हमने उसमें बीस हज़ार का स्टॉक नहीं लिया। क्यों नहीं लिया भाई, क्यों नहीं लिया बीस हज़ार का स्टॉक? अगर ये बीस हज़ार की गुडविल होती, आपने नहीं लिया होता, हम बोलते वेरी गुड, आपने अच्छा किया। अगर इसकी जगह नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट होती, आपने नहीं लिया होता तो हम कहते आपने अच्छा किया। इसकी जगह अगर कोई फिक्टिशियस एसेट्स होती, आप बोलते हमने नहीं लिया तो हम बोलते अच्छा होता आपने नहीं लिया। फिक्टिशियस एसेट्स में मेरे बच्चा आते हैं कोई भी डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कोई भी preliminary expenditure, discount on issue of debenture, discount on issue of securities, या कोई भी loss on redemption of debenture हो, या कोई भी loss on the redemption of कोई भी सिक्योरिटीज हो, इस तरीके के जो लॉसेज होते हैं हमारे, उनको हम फिक्टिशियस एसेट्स बोलते हैं। डेफर्ड रिवेन्यू ट्रांजैक्शन या डेफर्ड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर जो होते हैं ये हमारे फिक्टिशियस नेचर के होते हैं, इन्हें हमें राइट ऑफ करना पड़ता है ओवर द ईयर. हालांकि इसमें कुछ कॉन्सेप्ट थोड़ा सा चेंज हुआ है, विद इन द ईयर ही राइट ऑफ करने की बात हुई है डिवेंचर के केस में या डेफर्ड के केस में कि उसी साल में आप राइट ऑफ कर दो जब आप डिवेंचर पढ़ेंगे तो वहाँ उसका इफेक्ट हम कंसिडर कर लेंगे। अभी के लिए इतना याद रखो, डेफर्ड रिवेन्यू, प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर, ठीक है मेरे बच्चा, ये जो होते हैं ये फिक्टिशियस नेचर के होते हैं। एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस फिक्टिशियस नेचर का होता है। कोई भी एक्सपेंसेस हो, इनकॉर्पोरेशन ऑफ द कंपनी, ये फिक्टिशियस नेचर की एसेट्स होती हैं, इनको हमें राइट ऑफ करना पड़ता है। तो मेरे बच्चा अब हम क्या करेंगे, टोटल एसेट्स में से माइनस कर देंगे आउटसाइड लाइबिलिटी। तो टोटल एसेट्स जो उसने एक लाख की दे रखी है उसमें अभी तक उसने बीस हज़ार का स्टॉक इंक्लूड नहीं किया हुआ, एक्सक्लूड कर रखा था, तो हम उसको इंक्लूड करेंगे। पेपर में इसीलिए ऐसा थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता। बच्चों ने क्या किया होगा, एक लाख का निकाल देंगे और घर आके कहेंगे ए तीन नंबर पक्के, चार नंबर पक्के, पता चलेगा गलत हो गया। क्यों? क्योंकि ढंग से पढ़ते नहीं हैं। याद क्या रखना है, एक्सक्लूड किस किस को करना है, एक्सक्लूड करना है गुडविल को, एक्सक्लूड करना है फिक्टिशियस को, एक्सक्लूड करना है नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट को। इसके अलावा आपने भैया क्यों एक्सक्लूड कर दिया स्टॉक को, गलत एक्सक्लूड कर दिया, तो स्टॉक को क्या करते हैं, प्लस ही तो करते हैं, एसेट्स ही तो होती है, तो एसेट्स कम लिखी हमने लिख दिया उठाकर। तो बीस हज़ार उन्होंने नहीं जोड़े थे, हमने जोड़ दिया। हमने कहा कि साहब हमारी एक लाख बीस हज़ार की एसेट्स हैं, उसमें से दस हज़ार की आउटसाइड लाइबिलिटी है। इस तरीके से हमारा कैपिटल एम्प्लॉयड कितने का आया, एक लाख दस हज़ार का। इस कैपिटल एम्प्लॉयड के हेल्प से हम क्या निकाल लेंगे? नॉर्मल प्रॉफिट। तो कितना आएगा नॉर्मल प्रॉफिट? एक लाख दस हज़ार। रेट ऑफ रिटर्न चेक कर मेरे बच्चा कितना दे रखा है, शायद आठ परसेंट है, आठ बटे सौ, तो कितना आएगा? Eight eight double zero, eleven eight जा एट्टी एट, कितना आएगा? एट एट डबल ज़ीरो। तो ये क्या निकल के आया हमारा? एट एट डबल ज़ीरो निकल के आया मेरे बच्चा। जल्दी से बताओ मुझे, जल्दी से मुझे बताओ फॉर्मूला कैसे निकालते थे आप super profit. तीसरा फाइनल स्टेप, super profit में हम लिखते थे सर एवरेज प्रॉफिट, ध्यान देना, average profit minus normal profit, यही तो लिखते थे हम। Average profit minus normal profit is equal to क्या हुआ करता था हमारा? Super profit. तो super profit हमने अभी तो निकाला है, कितने का निकला था? पंद्रह हजार का। तो super profit की जगह super profit रखो, एवरेज प्रॉफिट नहीं पता एज इट इज रखा रहने दो, नॉर्मल प्रॉफिट अभी निकाला हमने एट्टी एट हंड्रेड का, इक्वेशन को सोल्व कर दो तो आप बराबर कितने के आ गए? जल्दी से पंद्रह हजार plus eight eight double zero कितना मैथ वालों जल्दी से कमाल करो, मैथ वालों जल्दी से कमाल करके दिखाओ। मैथ वालों पंद्रह हजार में जोड़ दो जल्दी से, आठ आठ डबल जीरो को तेईस आठ सौ कितना आएगा? रईस आठ सौ इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है मेरे बच्चा, शोभित आठ सौ नहीं आया, रईस आठ सौ इसका आंसर आया मेरे बच्चा। तो तेईस आठ सौ इसका करेक्ट आंसर था। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है ये, कुछ भी नहीं है, मज़ेदार क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन देखो कितनी बार पेपर में आते हैं। जल्दी से दूसरा क्वेश्चन रीड आउट करते हैं, देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या बकवास लेकर आया है। पेपर में आया हुआ क्वेश्चन, हमारा बच्चा accounts haveli का बच्चा, हमारी जो लाइव क्लासेस हैं जो यूट्यूब पे हम पढ़ाते हैं, हम पढ़ाते हैं accounts haveli के नाम से। बाकी हमारी जो face to face classes Ghaziabad में चलती हैं वो चलती हैं स्मार्ट क्लासेस के नाम से। तो accounts haveli का बच्चा और स्मार्ट क्लासेस का बच्चा उधेड़ देगा ऐसे क्वेश्चन को, उस पर फर्क पड़ने वाला नहीं है। जल्दी से देखो स्टार्ट करके सेकंड क्वेश्चन क्या है। सेकंड क्वेश्चन है the total capital of the firm of Sakshi, Mahak and Megha S M M is one lakh, तीनों की कैपिटल वन लाख की है, and the market rate of interest is पंद्रह परसेंट, लोग पंद्रह परसेंट के बराबर कमा लेते हैं यहाँ पर। The net profit of the three years were thirty thousand, thirty six, thirty six thousand and forty two thousand. ठीक है, एवरेज निकाल लेंगे, इसका सिंपल है। Goodwill is to be valued on two years purchase of the last three years super profit, calculate goodwill of the firm. आसान सा क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है, मेरे हिसाब से आप उधेड़ दोगे, आप पे फर्क पड़ने वाला है नहीं। लड्डू क्वेश्चन है, जल्दी से स्टार्ट करो, मैं देखता हूं आप कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। जल्दी से स्टार्ट करके बताओ मुझे। अरे मेरे बच्चा क्या करोगे सबसे पहले बताओ जल्दी से। एवरेज प्रॉफिट निकाल लूँ इस बार पहले, इस सीक्वेंस का फ़र्क नहीं पड़ता, आप जैसा आपको समझ आए ऐसा करो। जल्दी से बताओ प्रॉफिट कितने कितने के थे।
तीस हज़ार, छत्तीस हज़ार और बयालीस हज़ार। ऐसा ही था, ज़रा देखें। तीस, छत्तीस, बयालीस, यस यही था। सम बताओ कितना आया इसका। तीस, छत्तीस, बयालीस का सम बताओ, जल्दी से बताओ मेरे बच्चा। बटे थ्री भी कर देता है ना यहीं, सम क्यों निकाले, बटे तीन कर देते हैं सीधा। सम करके सीधा बताओ मुझे, सीधा निकाल के बताओ कितना आया। थर्टी सिक्स आया शायद, थर्टी सिक्स आया ना एवरेज प्रॉफिट। अब नॉर्मल प्रॉफिट बताओ मुझे कितना आएगा, जल्दी से बताओ नॉर्मल प्रॉफिट कितना आएगा, कैसे निकालेंगे अपन लोग नॉर्मल प्रॉफिट। कैपिटल एम्प्लॉयड का, कैपिटल एम्प्लॉयड कितना दे रखा है, एक लाख, एक लाख का कितना परसेंट है, एक लाख का कितना परसेंट है, पंद्रह परसेंट। तो पंद्रह बटे सौ कितना आया, पंद्रह हज़ार आया। तीसरा, तीसरा नंबर क्या आएगा, super profit कितना आएगा, थर्टी सिक्स माइनस पंद्रह कितना बच जाएगा मेरे बच्चा, इक्कीस। तो फोर्थ नंबर पे क्या निकलेगा, goodwill is equal to twenty one thousand into कितने नंबर ऑफ ईयर परचेज पे है, टू थ्री, टू पे था शायद, फोर्टी टू थाउजेंड। कितना आया goodwill, फोर्टी टू थाउजेंड। ठीक है मेरे बच्चा, तो ये करें हमने अपने लास्ट टू इयर्स के क्वेश्चन, उम्मीद करता हूँ समझ में आए होंगे। जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा, साथ ही अपने वैल्यूएबल फीडबैक हमें देते रहें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, साथ ही वीडियो के लिंक को ज़रूर शेयर करें, वीडियो को ज़रूर शेयर करें। तब तक के लिए घर पे रहें, स्वस्थ रहें, अच्छे रहें। भारत माता की जय।